Hello everyone, good morning, satshrakal, salam, namaste, दोस्तों आजाए December 14, 2022 हम लोग करने वाले हैं The Hindu News Paper के Analysis, मिना नाम है सितेंदर चोधरी और रोज की तरह फिर से आज हम लोग कुछ टोपिक्स यहां पर करने वाले हैं तो आज topics काफी जादा है, इसलिए काफी सारे topics मैंने जो है additional articles के अंदर डाल दिये हैं लेकिन सारे repeated से हैं, इसलिए जादा focus नहीं करेंगे, जो topics आज focus करने वाले हैं, वो ये वाले हैं इसमें मोग पढ़ने वाले है Organization of Islamic Corporation ये News में थोड़ा है इसके बारे में बात करेंगे उसके बिल्टीस बानो जो केस कुजरात में हुआ था और उसके बारे में थोड़ा बात कर सकते है As a Case Study उसके बारे में बात करेंगे पुराना टोपिक है रिपीटिड़ सा है तो जादा फोकिस इस पर हम लोग नहीं करने वाले हैं लेकिन दुबारा स्विर से न्यूज में है तो देखेंगे क्यों है उसके लावा न्यूकलर फ्यूजन के बारे में पढ़ेंगे अपना जीएस पेपर 3 से से सैटलाइट कॉम् रूरल मैनुफेक्चरिंग के बारे में आज का एक बहुत बढ़ी एडिटोरिल सेक्षिन आया है बिल्कुल ब्रैंड न्यू एडिटोरिल है इसके बारे में पहले हम लोग कभी बात नहीं किया यूजली लोगों कैसा लगता है कि जो मैनुफेक्चरिंग है यूजली वो अगर का बैनिफिट है तो वह सब बात हम लोग यांबे करने वाले हैं उससे लावा कोई अडिशनल आर्टिकल भी हमारे साथ हैं और आगर आप में से कोई स्टूडेंट वह फांडेशन कोर्स अगर हमारा जोइन करना चाहता है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं अगले महीने जैसे हैनी जैनुरी से हम लोग उसको शुरू करने वाले हैं जैसे डेस्क्रिप्शन बोग में आर्सका लिंक मिल जाएगा आप हमारी वैबसाइट को जाके भी विजिट कर सकते हैं और आज की वीडियो को सभी स्टूडेंट्स ने लाइक करना है उसके बाद ही आपने आपक हमारी वागी आप इसके इस तरफ जाके पैट्रोलिंग नहीं करेंगे यह कोई लीगल तोर सर्फ के डिमार केटन नहीं है पहले ही बता दे रहा हूँ आपको और 1996 में क्या हुआ था, इंडिया और चाइना के बीच में एक agreement हुआ था, जिसमें लोग बोर्डर के ओपर कभी भी fire exchange नहीं करेंगे, मतलब weapons का use नहीं करेंगे, तो वो लोग क्या करते हैं, लात घुसों का use करते हैं, डंडे का use कर सकते हैं, लेकिन जो है weapons नहीं चलाएंगे गलवान में जो है इस तरह से पहली बार वो सब हुआ था, इतने सालों में, जिसमें 20 इंडियन सोल्जर शहीद हो गए थे, बड़ा नफूचनेंट से इंसिडेंट हुआ था, तो हमारे defense minister साब नहीं ये कहाया कि status को, status को मतलब, जिसकर हम लोग हिंदी में बोले हैं, तो आ agreement है, वो status को है, आप इसको change कर रहे हो, तो इसका मतलब आप status को को change कर रहे हो, हमेशा सही voter issue, चाहे वो पाकिस्तान के साथ हो, चाहे वो चाइना के साथ हो, हम लोग status को की बात करते हैं, लेकि चाइना वाले बार-बार हमारी territory में घुस जाते हैं, अपनी power को दिखाने की को करते हैं, वो status को change करने की बात करते हैं, और इस बार तवांग में ऐसा ही हुआ, अभी ICV को है, बेसिकली 8-9 तारिक को, और तवांग में काफी अंदर घुस गए थे Chinese soldiers, फिर हमारे वालों इनको लाते घुसे मार-मार के भगाया है वापिस, तो ये situation होती ही रहती है, इंड तो वह एक अलग बात है, एक याभी केस आता भाई, सुप्रीम कोट, सुप्रीम कोट जज रैक्यूज रैक्यूज हर सेल्फ फ्रम दा हीरिंग बिल्किस बानू पेटिशन, बिल्किस बानू वाला केस तो लग से पढ़ेंगे, पहले आपको रैक्यूज बता देता हूँ, क जो नहीं कर सकता, उसके पीछे अलग-अलग रीजन हो सकते हैं, यहाँ पे तो सबसे बड़ा रीजन होता है, रैक्यूज करने का, वो होता है, कन्फिलिक्ट ओफ इंटरस्ट, आगर कोई जज उसको ऐसा लगता है, कि इस केस के इनवल होने के बाद, वो प्रोपर डिलिव of justice नहीं कर पाएंगी या नहीं कर पाएंगे, तो अपने आपको उसके से अलग कर लेता है, यहाँ पे धीन जजिज ने अपने आपको अलग किया है, उनका नाम है बेला M. त्रिवेदी, तो आपको पता कि गुजरात के अंदर क्या हुआ था, बिल्किस बानो जी को का 2002 में जो दंगे हुए थे, गुजरात में, 11 लोगों ने इनका रेप किया, मटर भी किया, कि इनके family members का, वो सब हुआ, उसके लबाँ उनको जो है, वो sentence दिये गए थे, 11 लोगों को, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले हो, जो हनको छोड़ दिया गया है, उनको remission मिल गया है, basically, है anyways, तो वो जो जजज साहीबा थी, उन्होंने अपने आपको कर लिया है, इस कैसे अलग, क्यों किया है, हालां कि जजजिस को ये बताना जरूरी नहीं होता है, कि हम लोग क्यों अपने आपको अलग कर रहे हैं, बट स्टिल, जो यहाँ पे नजर आ रही है, बात वो ये है, क और उसके बाद वो है, वो CBI में भी कोट जज रही है, स्पेशल जज रही है, उसके लावा उनको गुजरात हाई कोट में फिर एलिवेट किया गया, और बाद में वो सुप्रीम कोट में आई है, तो क्योंकि वो गुजरात से भी लोग करती हैं, और वो लो सेक्रेटरी भी रही थी एक समय में, इसी लिए जो है उनको अपने को रेक्यूज कर लिया है, देखे रेक्यूज करने के दो तिन तरीके हो सकते हैं, पहला केस तो यह होता है, जज अपने आपको खुद ही रेक्यूज कर लेता है, दूसरे केस में जो पार्टीज होती है, जो केस लड़ र परजी होती है, ऐसा कोई रूल यहां पर है नहीं, इस तरह चीज़े होती हैं, तो बिल्कुस बानो जी ने उस remission के against में case यहां पर file किया है, यह थोड़ा आपको यहां पर पता होना चाहिए, तो आपको मैंने इंटरेस्ट के वज़े से जज़ अपने आपको अलग कर लेते हैं, जो remission दिया गया है, उन 11 लोगों को, उसके बारे में थोड़ा आपको पता होना चाहिए, देखें, remission का मतलब क्या होता है, कैसे वो काम करता है, life imprisonment normally means convict remain in jail for the whole of the life, ठीक है, life imprisonment यानि कि किसी को उमर कैद की सज़ा हो जाती है, तो उसका मतलब यह होता है, कि वो आदमी अपनी आखरी सांसें, जब तक उसकी natural मृत्यू होती है, वो jail के अंदर ही सुनेगा, लेकिन हमारा जो CRPC है, IPC है, उसके तहट जो है 14 years की बात यहां पे होती है, अगर आख 14 years की jail काट लेते हूँ, ठीक है, तो आपका एक तरह से life imprisonment ही माना जाता है, लेकिन बहुत बार state government और central government अपनी power का यूज़ करके, उस आदमी को जो, जिसको life imprisonment मिला होता है, 14 साल करने से पहले ही उसको remit कर सकती है, यानि कि उसकी सजा को माफ कर सकती है, ठीक है, इसका मतलब होता है remission, this act by the government is called remission, ठीक है, हमारा जो article 72 है और article 161 है, article 72 हमारे president को और article 161 जो है वो governor को ये power प्रदान करता है, कि आप उसकी को remission दे सकते हो, it is a judicial power of governor and president, ठीक है, ये administrative power नहीं है, ये judicial power है, ये आपको पता होना चाहिए, उसके लावा, Supreme Court ने बोला है कि भाई ये जो आप remission करते हो, देखे गवर्नर का क्या रहता है, गवर्नर तो सरकार का agent होता है, तो कई बार ऐसा होता है, कुछ लोग जो सरकार के नजदीकी होते हैं, जिनको जेल की सजा हो रही होती है, तो वो governor को बोलके remission करवा देते हैं, ऐसा बहुत बार में issues किया जाता है, Supreme Court ने उस case में ये कहा है, कि भाई जो remission होता है, वो informed होना चाहिए, fair होना चाहिए, और reasonable होना चाहिए, यानि उसके अंदर किसी भी तरह का biasness नहीं होनी चाहिए, और arbitrary नहीं होना चाहिए, ऐसा उन्होंने कहा है, 2000 के अंदर एक लक्ष्मन नसकार और Union of India case हुआ था, जिसके अंदर Supreme Court ने पाँच ऐसी condition रखी थी, जिसको ध्यान में रखना चाहिए, remission देने से पहले, वो condition कौन-कौन से होती है, थोड़ा यहाँ पर जाके बढ़ सकते हैं, 5-5 considerations हैं, जिसमें ये कहा गया है कि भाई, वो जो offense किया गया था, जो crime किया गया था, वो individual act है, कि जिसके वज़े से society पूरी impact होती है, ये आपको ध्यान में रखना है, जैसे ये 11 लोगों को छोड़ा गया है, तो of course society को impact करेगा ये, दूसरी बात ये, कि क्या वो जो criminal है, वो अपने crime को दुबारा repeat कर सकता है future में, आप आपको ये भी ध्यान रखना है, दूसरी बात, क्या वो अपनी potentiality घो चुका है, कन्विक्ट, दुबारे से crime कमिट करने की, क्या उसके पास power नहीं रही है, वो आपको देखना चाहिए, उसके अलाबा, उस आदमे को जब jail की सज़ा सुनाई गय थी, क्या life imprisonment दिया गया था क्या वो, जिस purpose के लिए दिया गया था life imprisonment, क्या वो fulfill हुआ है, वो आपको ध्यान में रखना है, और उस पूरे मामले का social economy condition आपको ध्यान रखनी है, तो कुछ-कुछ condition जो है, यहाँ पर वो दी गई थी, बिलकिस पानु जी के case में क्या हुआ है, यहाँ पर कुछ lapses हुए हैं, जो कि judicial लोग मानते हैं, को lapses यह हुए है, कि पहली बात तो यह कि भाई, जब गुजरात की government ने जो है, यह decision लिया, तो ऐसा माना जा रहा है, कि गुजरात की government ने central government से permission इसका नहीं लिया है, यहाँ कि central government के साथ उन्होंने consent नहीं लिया है, जबकि इस तरह के cases में लि लिया गया है, दूसरी बात है कि यहाँ पर यह कही गई है, कि जिन judges ने उस case की सुनवाई करी थी, और उन लोगों को light imprisonment की सजा सुनाई थी, जजिस का भी यहाँ पर suggestion consultation लेना ज़रूरी होता है, जो इस case में नहीं लिया गया है, तो कुछ कुछ चीज़े हैं यहाँ पर, उसके अलावा यह जो पुरा case चला था, वो महराष्टरा में चलाया गया था, जो पुरा trial हुआ था महराष्टरा में था, लेकिन वो जो लोग थे, वो बिलोग करते थे खुजरात से, तो यह भी माना जा रहा है, कि जब उनको remission दिया गया है, तो महराष्टरा government के साथ भ पांच या साथ जज़िस के case उसकी सुनवाई कर सकते हैं, तो यह काफी interesting रहने वाला है, let's see my future में क्या होता है, तो भी काफी खीच लिया हम लोगों ने, तो रागर तो जल्दी करेंगे, OIC Chiefs Visit to LOC Sparks Fresh Criticism, तो इसलामिक, इसलामिक कोर्परेशन और जो, और्गनेजिशन औ इसलामिक कोर्परेशन है, इसके कुछ officers जो है भाई वो पाकिस्तान के तरफ से LOC विजिट किया है उन्होंने, तो फकॉर्स इंडिया तो भाई इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करेगा, हम तो हमेशा सही कहते हैं कि जो कश्मीर मुद्दा है, वो हमारा आपसी मुद्दा है, इंडियार पाकिस्तन का बालेटरिल मुद्दा है, किसी भी थर्ड पार्टी को हम लोग इसमें बिल्कुल भी बरदाश नहीं करते हैं, चाहिए उनाइटर नेशन हो, चाहिए उससे हो, चाहिए वो OIC हो, Organization of Islamic Corporation हो, यह हमारा आपसी मुद्दा है, लेकिन पाकिस्तान इस मु हमेशा ही इंटरनेशनल मामले में खीसता रहता है, फालतु में, इंडिया के पर दबाव बनाने के लिए, बढ़ हालकि इससे कुछ होता नहीं है, तो Organization of Islamic Corporation क्या होता है, यह थोड़ा साब को पता होना चाहिए, देखे 1969 में इसका Establish किया गया था सबसे पहली बार, और इंटरनेशनल के बाद यह दुनिया का Second Largest Intergovernmental Organization है, और ऐसा माना जा रहा है कि इसका परपस है, जो यह कहते हैं, कि जितनी भी दुनिया में इसलामी कंट्रीज है, यह उनकी collective voice है, तो Peace की बात करते हैं, हार्मनी की बात करते हैं, इसलामी कंट्रीज के अंदर, तो यह थोड बजूद भी हम लोग OIC का पार्ट क्यों नहीं है, अब इसके पीछे रहे बहुत सारे argument दिये जाते हैं, कुछ इसके favor में हैं, कुछ इसके against में हैं, पहली बात यह है कि इंडिया किसी एक ऐसी organization का पार्ट नहीं बनना चाहता है, जिसका basis religion होता है, तो इंडिया एक secular country है, तो अफकोर्स हम इसका part नहीं बनेंगे, वो बिसरी बात है, दूसरी बात यह है कि भई, ये पाकिस्तान जो है वो इंडिया की involvement को बहुत ज़ादा oppose करता है OIC के अंदर, उसके अलावा, हला कि पाकिसी, OIC के अंदर ऐसी बहुत सारी country है, जैसे खुद साओधी अरेविया ह बहुत अच्छे है, Qatar हो गया, रिलेशन बहुत ही अच्छे है, UAE हो गया, रिलेशन बहुत अच्छे है, उसलाव मोलदीव हो गया, बांगलादेश हो गया, ये country कुछ ऐसे है, जिनके साथ हमारे बहुत अच्छे relationship है, जो OIC का part है, और secretly जैसे बांगलादेश और मोलदीव गरा है, UAE गरा है, वो नहीं चाहते कि कश्मीर वाले मुद्दे को internationalize किया जाए, बट still, एक stand जो ले लिया गया है, वो उसके पर follow कर रहे है, वो सारी चीज़े हो रही है, बट इंडिया तो इसको कभी भी पसंद यहाँ पे नहीं करेगा, बिलकि स्पानो जी वाले case में थ the sexual offenders, यह आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक बच्चों चलिए, आगे बढ़ते हैं, Ministry awaits direct reply on the demand to include Ladakh under six schedule, काफी समय से जब से Ladakh को state से UT बनाया गया है, union territory बनाया गया है, तब से Ladakh के अंदर से डिमांड आ रही है, कि भाया हमें भी six schedule के अंदर include कर दिया जाए, तो ऐसा क्या खास है six schedule के अंदर वो इतनी जबरतस वाँपे डिमांड कर रहे हैं, देखे एक तो लगों को यह लगता है कि जब से UT बनी है तो उनकी representation कम हो गई है, क्योंकि UT का सीधा सा मतलब होता है कि Central Government वहापे directly administer करती है चीजों को, तो वहां के जो representation थी, वहां के Member of Parliament थे भाई, वो तो बेचारे बिरोजगार ही हो गए है, ठीक है, तो उनको काम धंदा मिल नहीं रहा ह तो लोगों की जो आवाज थी, उनको ऐसा लगता है कि वह दबाई जा रही है और Central Government डोमिनिट कर रही है, तो लोग डिमांड कर रहे है कि हमें और ज़्यादा autonomy दी जाए, independence दी जाए, under sixth schedule, तो क्या खास है sixth schedule में आपको यह पता होना चाहिए, sixth schedule हमारे constitution में जो बात करता है हो चार states की बात करता है, Assam, Meghalia, Tripura और Mizoram, यह चारो जो states है वो आपको पता ही है, वो tribal population है भी काफी जादा है, तो इनको administration करने की बात करता है, यह चार चार चारो states की बात करता है, AMTM, ठीक है, तो होता क्या है इन चारो states के अंदर, autonomous districts बनाए जाती है, जहां पे बहुत ज बदा tribal population होती है, autonomous मतलब independence जो है वो districts बनाए पहचान ली जाती है, जिसके अंदर governor उन councils को, जो district councils होती है, उनको अलग-अलग तरीकी की power देता है, मतलब आप यह समझ लीजिए कि मोटे-मोटे तोर पर क्या होता है, यह जो tribal districts होती है, यहां पे tribal के culture को, उनके traditions को, उनकी practice को protect करने के लिए councils बनाए जाती है, तो सरकार यहां पे directory intervene नहीं करती है, तो उनकी जो culture होता है, भाई, चाहे वो taxation को लेके हो, चाहे वो वहाँ पे land को लेके हो, customs को लेके हो, वो लोग खुद ही administer करते हैं, यह बैसलिए उनके culture को protect करने के लिए, यह schedule यहां पे बनाया गया है इसे district councils कहते हैं, आपको मैंने बता दिया, इसके अंदर लगबग 30 members होते हैं, governor के दोरा प्रेंट की जाती हैं, और उनको दोरा ही इनको power दी जाती है, अब सवाल यहां पे उठता है कि जो लदाक demand कर रहा है, वो सिर्फ EC के लिए कर रहा है, लदाक में लोग यह चाहते हैं कि भाई, वो अपने affairs को खुद manage करें, जैसे आसाम, मेगालिया, त्रिपरा और मिज़ारम के अंदर district councils कर रही हैं, यह पर D लिख लेना, district councils कर रही हैं, तो और उनका यह भी मानना है कि लदाक क्योंकि एक tribal dominated union territory है, तो इसको सिर्फ schedule के अंदर लेके आने में कोई किसी तरह क दिक्कत सरकार को नहीं होनी चाहिए, लेकिन भाई सरकार का यहाँ पर अपना argument है, देखिए, आप इन चारों state को ध्यान से देखिए, आप यहाँ पर देखे मनीपूर, मनीपूर तो इसके अंदर नहीं है, जबकि मनीपूर जो है, नागालेंड भी इसके अंदर नहीं है, आरुनाचल परदेश भी इसके अंदर नहीं है, जो की 100% tribal है, समझ रहे हो, तो जब वो state यहाँ पर नहीं है, तो भाई आप लद्दा को कैसे इसके अंदर डाल दो गए, तो यह तो out of question है, पहले नंबर उनका आएगा, फिर आपका नंबर आएगा, और tribal जो regions हैं, उनको manage क करने के लिए, अलड़ी हमारे पास 5th schedule है, तो 5th schedule के अंदर लेके आ सकते हैं, लेकिन schedule के अंदर लेके आने का फिलाल कोई, ना तो ऐसा सरकार का विचार है, और ना ही इस तरह के legal provision यहाँ पर हो सकता है, ठीक है, तो यह कुछ कुछ चीज़े हैं, थोड़ आपको पता होना अमेरिका जब अपने country के अंदर interest rate increase करता है, decrease करता है, तो उसका हमारी bond market के ओपर definitely impact पड़ता है, यह नहीं पूछ रहा है question के bond yield जो है, वो increase होता है, decrease होता है, नहीं, यह question ही नहीं है, question यह है कि influence करता है, चाहे वो yield को increase करे या decrease करे, influence तो करता है ना, अमेरिका के अंदर ज short term interest rate, तो of course उसको impact करते ही, तो 1.3 यहां पर हो जाता है, explanation थोड़ा side में मैंने दे दिया है, आपके लिए, आप इसको थोड़ा पढ़ सकते हो, उसलावा दोसरा question, अलाकि यह दोनों question UPSC के ही है, previous year के है, तो यह कहता है, इन चारों में से सबसे ज़्यादा inflationary कोया होता है inflationary मतलब जो की महंगाई को बढ़ाता है, अलाकि चारों ही महंगाई को बढ़ाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा कौन सा बढ़ाता है, बड़ा interesting सा question है, देखें महंगाई तब बढ़ती है दोस्तों जब money supply बढ़ जाती है, money supply बढ़ने मतलब है कि जब लोगों के हाथ में पैसा आजाता है, है ना, भई पैसा आएगा तो आप ज़्यादा खर्चा करोगे, ज़्यादा खर्चा करने की capacity हो जाती है आपकी, आप पैसा आएगा तो नही नही चीज़ों के demand करोगे, demand करेंगे तो price भी बढ़ेगा, उसी को तो inflation कहते हैं, तो जब market के अंतर नया पैस पैसा आता है, जब RBI नया पैसा print करती है, ठीक है, उससे जनता के हास में पैसा बढ़ जाता है, money supply बढ़ जाती है, और inflation सबसे ज़ादा उसी से होता है, जब नया पैसा print होता है, और सरकार नया पैसा print करती है, budget deficit को भरने के लिए, bridge करने के लिए, अब budget deficit क्या होता है, मतल प्रिंटीशन ने पर्फेंटिन बढ़ता है तो ऊबसे ज़्यादे ने पइसे की प्रिंटीं यह थोड़ा आपको पता हो ठोगे बढ़ते हूं को आपने बेक्टुरू एंफउजन टेक्नोडी तो अमेरिका ने भाहियर फाइनली fusion technology के अंदर एक breakthrough हासिल किया है देखें आपको बताने की जूरत नहीं है कि fusion होता क्या है उससे पहले आपको fusion पता होना चाहिए दो hydrogen atom जो आपस में combine करते हैं तो helium बनाते हैं इसे nuclear fusion कहते हैं जब smaller nucleus मिलके larger nucleus बनाते हैं और इसमें बहुत सारा energy release होता है ठीक है इसे कहते है nuclear fusion एक होता है nuclear fusion जिसमें हम लोग क्या करते हैं जैसे higher elements को break करके smaller elements में convert करते हैं जैसे uranium को convert किया जाता है smaller elements में जो कि हम लाल nuclear जो technology उसमें use करते हैं nuclear जो हमारे weapons होते हैं जो इसके अंदर भी इसी technology का use करते हैं लेकिन दोनों में थोड़ा फरक होता है दोस्तों जो nuclear fusion होता है nuclear fusion से radioactive harmful जो chemicals हैं वो ऐसा byproduct निकलते हैं और जिनको manage करना बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन nuclear fusion में जो byproduct निकलते हैं वो radioactive नहीं होते हैं वो बिल्कुल environmental friendly होते हैं तो energy clean होती है मज़ेदार बात यह है कि nuclear fusion के comparison में nuclear fusion के अंदर जो energy होती है वो unlimited होती है मतलब hundreds and hundreds of times ज़्यादा होती है तो साफ सुत्री होती है clean होती है environmental friendly होती है और energy भी बहुत ज़्यादा होती है इसके comparison में नीचे वाले के तो पहले ज़्यादा आप सोच रहे होंगे जब इतना ज़्यादा benefit है इसका तो इसको हम लोग use क्यों नहीं करते क्योंकि भाई वो technology इतनी advance है कि अभी तक हम लोग breakthrough हासिल नहीं कर पाएं हमारा जो sun होता है सूरिया होता है उसके अंदर भी nuclear fusion technology ही use होती है सूरिया ही नहीं बलकि कोई भी star हो उसके अंदर nuclear fusion से ही energy निकलती है तो बड़े समय से चाइना, फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका ऐसी technology लगाने के जुगार कर रहे थे कैसा कुछ हो सके ताकि future में nuclear fusion से हम लोग बिजली पैदा कर सके और अगर बिजली पैदा होती है इसको हम लोग यूज कर सकते है तो बहुत बड़ा यहां पर breakthrough हो जाएगा जो आपके solar power plant है जो आपके coal thermal power plant है natural gas based power plant है सब बंद हो जाएंगे क्योंकि nuclear fusion से इतनी energy निकलती है हर आपकी पुरी demand पुरी की जा सकती है तो इसको करने का एक तरीका यह होता है कि जो hydrogen जो हमारे atoms होते हैं इनको high energy देनी पड़ती है और high energy पे जाके यह आपस में जुड़ जाते हैं और helium प्रड्यूस करते हैं इसे nuclear fusion होता है लेकिन हाई energy आ कहां से रही है मतलब आपको nuclear fusion से बिजली पैदा करने के लिए उनको पहले आपको बहुत जादा energy देनी पड़ती है तो hydrogen bomb के अंदर भी यही तरीका यूज होता है लेकिन hydrogen bomb तो bomb हो गया है न वो तो uncontrolled हो गया है हम तो uncontrolled चाहते हैं ताकि अपनी मर्जी से control कर सकें तो इसके लिए क्या क्या जाता है high energy के लिए laser technology का use क्या जाता है तो high end जो world का सबसे largest laser है वो है अमेरिका के पास तो अमेरिका के पास जो Lawrence Livermore National Laboratory है California गंदर उसके पास यह laser है तो यह लोग क्या करते हैं जो hydrogen जो plasma होता है उसके उपर laser की bombardment करते हैं जिससे energy निकलती है बहुत ही ज़ादा और आपके जो hydrogen के atom है वो मिलके helium convert कर देते हैं अब तक क्या हो रहा था अब तक भाई ऐसा हो रहा था कि laser के अंदर energy ज़ादा थी और उसकी वज़े से जो energy produce हो रही थी वो कम हो रही थी मतलब खर्चा ज़ादा हो रहा था हम लोग जो laser को लिए कर रहे हैं लेकिन production कम हो रही थी लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है पहली बार ऐसा हुआ है कि जितनी एनरजी हम लोगोंने laser से दी है उससे ज़ादा energy हम लोगोंने nuclear fusion से produce की है मतलब हम लोग surplus में गए है 120% extra हम लोगोंने बीचली पैदा की है मतलब यह समझ लेजिए जैसे 100 calorie laser हम लोगोंने use किया है तो 120 calorie हम लोगोंने nuclear fusion से produce की है तो मतलब हम लोग प्लस में हैं ये एनरजी का ब्रेक्थू है और अगर फ्यूचर बिस टेक्नोलोजी को देखे हाला कि अभी 20-30-50 सालों तक तो आप मान के चलिए इस अभ नहीं होने वाला है कि 40-50 सालों कम से कम लग जाएगा इसको ऐसा माना जा रहा है बट स्टिल प्रोसेश शुरू है साइंटिस्स लोग काम कर रहे हैं और अगर ऐसा होता है तो डेफिनिटली कार्बन डाइक्सड जो हम लोग एमिट करते हैं इंडेस्ट्री की वजए से या वीकल से वाज़गर क वज़े से वो डेफिनिटली कम हो जाएगा और क्लाइमेट चेंज को हम लोग यहां पर टैकल कर सकते हैं तो इस सचा ग्रेट थींग जल्दी हो जाए टाइम लगता है चीजों में महान चीजों में टाइम हमेशे ही लगता है इंडिया में फर्स्ट टू होल्ड अब ही तक तो इंडिया में सैटलाइट फोन अलावड ही नहीं है कुछ खास सिच्वेशन में जैसे कुछ मिलिटरी में पुलीस में डिफैंस में आप सेटलाइट फोन का यूज़ कर सकते हो सैटलाइट फोन के लिए क्योंकि आपके टावर सगयला के रिक्वार्मेंट नह नहीं है तो इट्स वरी सेफ और आप कहीं जंगल में हों समंदर में पड़े हों धर्ती के नीचे हों डेजन मैटर आपको हमेशा ही सिगनल वहां पर मिलता है तो यह होती है सैटलाइट आम जंता के लिए अभी तक इंडिया में सैटलाइट कॉम्निकेशन अलावड नहीं देशों में लावड होता है इंडिया में लावड नहीं था तो जैसे हम लोग नॉर्मल जो स्पेक्ट्रम होता है हमारा जिसे ट्राई रेगुलेट करता है जो एटल जीओ इन कंपनीज को दिया जाता है उसी तरह ऐसे फ्यूचर में क्योंकि हम लोग सैटलाइट कॉम्निक तो अभी तो देखें इसके बारे में सिर्फ बातचीत चल रही है आगे फ्यूचर में डेफिनिटरी आर्टिकल और भी जादा आएगा और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहां सी है तो एडिटोरिल आएगा टेक्स एक्शन आएगा तो डिटेल में जागे इसको डेफिन यहां पर जो है इसका यूज कर रही है जो कि इलोन मस्क की कंपनी है और सबसे बड़ा तो यह होता है कि जो इनक्सेसिवल एरिया होते हैं मांटेनियस एरियाज होते हैं इंटीर एरिया होते हैं जहां पर अभी तक मोबाइल के एक्सेस नहीं है नेटवर्क के एक्सेस नही पढ़ लेना इसको आप लोग जाके ठीक है चलिए एक यहाँ पर जो आज का text section था वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं बहुत ज़्यादा detail में नहीं जाएंगे बट China America के relationship को थोड़ा देख लेते हैं मारे exam के perspective से इंडिया के relation ज़्यादा important होते हैं ठीक है इंडिया का मोलदीव से श्रिलंका से नेपाल से चाइना से पाकिस्तान से युएसे से फ्रांस से जर्मनी से इस्राइल से वो हमारे लिए ज़्यादा important है अमेरिका और चाइना का जो वो सिर्फ एक understanding के लिए पता होना चाहिए क्योंकि दुनिया की दो सबसे बड़ी पावर हैं अमेरिका और चाइना यह आपस में दूसरे के बारे में क्या सोचती है वो थोड़ा हमें definitely पता होना चाहिए देखे वैसे तो अगर चाइना को देखे तो कुछ साल पहले तक like 1980s और 1990s तक चाइना कोई बहुत बड़ी पावर नहीं थी ठीक है ना वो military पावर थी बहुत ज़्यादा बड़ी और ना ही वो economic पावर थी जब cold war चल रहा था तो you know कि जो चाइना वो भी communist country ही है of course तो अमेरिका तो capitalist country है भाई तो चाइना अमेरिका के रिलेशन बहुत अच्छे थे नहीं बड़ लेकिन जब चाइना ने अपनी economic open किया तो अमेरिका योरोप खासकर अमेरिका की company को एक opportunity नजर आई तो इन्होंने भाई भरभूर एक धड़ले से चाइना के अंदर इन्वेस्ट किया चाइना के अंदर ही लोग technology लेके आए ठोकि चाइना के अंदर labor cost बहुत कम थी अब तो खरित नहीं रही है बट बहुत कम थी तो Chinese company वो अमेरिका में set up होई technology लेके आई और हमें चाइना की prosperity बढ़ी technology advancement हुआ वो सारे चीज उनके अपनी policy है बट still दो जो super power हैं उनके बीच में issues यहाँ पे चल रहे हैं काफी समय से कुछ समय अब पहले आपको पता ही है कि जो Nancy Pelosi जी ने Taiwan के अंदर visit किया था और Taiwan जो है वो भाई China की दुखती रग है और Taiwan को China अपना part मानता है तो अखंड China की बात करते है तो उसके तर Taiwan भी definitely आता है अलागे Taiwan को अभी वो control नहीं करता है Taiwan के अंदर अपनी government है बट anyways तो हुआ यह था कि पिलोसी जी ने जब Taiwan की यातरा की तो issues जो है वो काफी जादा यहाँ पे बढ़ गए लेकिन अभी बाची शुरू हुई है G20 की जो meeting हुई थी Bali की अंदर वहाँ पे दो between US and China मतलब इसी क्या नुबत आ गई कि दोनों के रिष्टे जो है वो खटास में पड़ गए सोर हो गए खटे हो गए खराब हो गए इसके पीछे आपको जो थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा थोड़ा प्रेजेंट सिनारियो को देखना पड़ेगा बात यह है कुल मिल आके कि चाइना की एकोनमी जैसे जैसे ग्रो करने लगी तो अमेरिका को अपने डॉमिनेंस के ओपर जो है थोड़ा सा खत्रा नजर आने लगा तो अमेरिका चाइना को कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा कुछ स्टैप यहां पे लेने लगा रही कई कासा जो है मिस्टर ट इंप्लोमेटिक तरीके से अपना डूमिनेस दिखाने लगा, बहुत सरे कंट्री में इन्वेस्ट करने लगा हर चीज के अंदर, और USA की पार थोड़ा डिकलाइन होना शुरू हुई, चीक है, तो उसकी, और क्योंकि अमेरिका जो है वह इराक में, अफगानिस्तान में काफे ज़्यादे इन्वोल हो रहा मिडल इस्ट में, तो उसकी वज़े से हुआ, फिर उसके बाद डोनल्ड ट्रम्प भाई साब आए, इन्होंने तो चाइना के खिलाफ जो है, भर भर के, जो जहर उला है, तो वहां से रिलेशन जो है, खराब होने शुरू हुए, और ट्रेड का ये कहना था कि चाइना जो है, उसकी जोब्स को लेके जा रहा है, और जिसकी वज़े से अमेरिका में अनेप्लियमेंट बढ़ रही है, तो वह ट्रेड वर शुरू हुआ, टैरिफ वर शुरू हुआ, वह सब चीज़े हुई, उसके बाद मिस्टर बाइडन आए, मिस्ट उसके लावा भे धीरे धीरे जो अभी रेशिया युकरेन का क्राइसिस है, रेशिया को सपोर्ट जो कर रहा है, चाइना और ताइवान के अंतर जो इसी इस्यूज हो रहे हैं, उन सारी चीज़ों को लेके अमेरिका और चाइना के बीज में रिलेशन काभी खराब हो गए ह तो यह थोड़ा साब को पता होना चाहिए, दूसरी बात, यहां पर लडाई ना टेकनोलोजी की भी है, पैसे की लडाई नहीं है, टेकनोलोजी की भी लडाई है, तो जैसे जैसे चाइना टेकनोलोजी के लिए डोमिनेंस करता है, खासकर जैसे 5G टेकनोलोजी, तो अमेरि आज इकल और फ्यूचर में सारी टेक्नोलोजी वह सेमिकंड़क्टर से ही चलती है तो इसको कुंट्रोल किया जाने लगा अमेरिका के द्वारत रिष्टे जो है थोड़े से और खराब हो गए तो सारा मामला यहां पे जो है वो चल रहा है फिलाल और रश्या-उक्रेन वाला स्टेट्मेंट ४े दीया है युएस का कहना है कि वह चाइना के साथ कोई भी पंगा नहींचा चाहता नहीं है इस के लाबफ क्लावा、 क्लाबा मैक्रेक्कोनोमिक के इसे वागा हुए और फूर चांग कोंग के ऊपर, जो है चाइना का जो strong point है वो चाइना ने रखा है अपना तो चाइना का जा कहना है कि भाई आप हमारी जो बीच में लड़ाई है उसको democracy versus authoritarianism ना देखें ऐसे तो cold war शुरू हो जाएगा ना यार आप इसको इस तरह से मत देखें आप जो है मेरे values को respect करें मैं आपकी values को respect करूंगा तो एक हाथ से ताली तो नहीं बजती है दोनों को सामने आना पड़ेगा तो यह कुछ-कुछ चीज़े हैं चाइना ने का कि cold war की तरह है अमेरिक ऐसे पंगा नहीं चाहता है चाइना को आज भी पता है कि वो military युएसे से बहुत पीछे है तो वो cold war तो afford नहीं कर सकता है even trade war भी afford नहीं कर सकता है क्योंकि चाइना का जो एक edge है वो सबसे बड़ा यही है कि वहाँ पर labor cost कम है और वहाँ पर चाइना में जो companies हैं major leave European और American companies ही ही है तो अगर अपनी manufacturing units को out of China अगर settle कर देते हैं तो चाइना को काफी नुकसान हो सकता है तो चाइना के इस बात का पता है तो वो direct confrontation नहीं चाहता लेकिन इंडिरेक्टली काफी चीज़े करता रहता है यह कुछ कुछ चीज़े हैं future में क्या होगा हमें अभी तक नहीं पता है बट चाइना धीरे धीरे अपनी जो military house को modernize करता जा रहा है और ताइवान को लेके चाइना का stand बहुत clear है वो कहता है ताइवान सिधा सिधा सा मेरा part है और वो नहीं चाहता कि चाइना अपनी ताइवान को policy को लेके change करे प्योंकि one China की जब बात करते हैं तो ताइवान is considered as a part of China and USA legal तोर पे considers one China policy ठीक है बट परदे के पीछे से ताइवान को बहुत support मिलता है अमेरिका का तो ये कुछ-कुछ चीज़े हैं बाकी Indo-Pacific की बात करें तो यहाँ पे भी और Code की बात करें तो अमेरिका जो है वो काफी you know active है यहाँ पे और चाइना भी उस counter करना चाहता है तो ये कुछ-कुछ चीज़े हैं तो तीन pillar हैं invest, align and compete इसके basis में जो है वो काम किया जाता है बट ये कुछ-कुछ मिला कि मतलब बेसिकलि ये चीज़े हैं कि relation का past, relation का present तो ये आपसे exam में इस तरह का questions तो directly तो नहीं पूछा का दोनों के relations से India के perspective आप यहाँ पर पूछ सकते हो मतलब इस तरह का question आपसे definitely exam में आ सकता है कि भई discuss the impact of है ना इस तरह से लिख सकते हो discuss simple सा question है कुछ ज़्यादा गुमाफिरा के नहीं है discuss the impact of US-China rivalry on India है ना simple question है पूछ सकता है आपसे कोई दिक्कत नहीं है ता आप इसमें जो इंडियावाल एंगल दोगे 10 marks 150 words चलिए जी आगे बढ़ते हैं दोस्तों next हमारे पास जो topic आता है वो आता है आज का एडिटोरियल जो बात करता है Rise of Rural Manufacturing ठीक है देखे usually हम यह लोग इमान के चलते हैं कि urban areas के अंदर ही manufacturing जादा होती है लेकिन ऐसा actually में है नहीं पिछले कुछ समय से 10-15-20 साल से rural sector के तरफ हमारी manufacturing दिरे दिरे बढ़ रही है rural sector मतलब यह proper गाउं नहीं परबर गाउं भी हो सकते हैं लेकिन जो small cities होती है जो अभी भी rural areas के अंदर आती है urban areas मतलब metro cities के अंदर industry जो है वापिस छोटे शहरों के तरफ जा रही है इससे कहीं सरे benefit मिलते हैं यह एक balance regional development का एक sign हो सकता है और काफी welcome sign है और काफी welcome करते हैं वर्ल्ड बैंक ने 2012 के अंदर एक report निकाली थी is India's manufacturing sector moving away from the cities that was the title of the report और जिसमें यह कहा गया था कि yes manufacturing actually rural areas की तरफ जा रही है but यहां पर आप देखें क्या कह रहा हो कहता है manufacturing plants in the formal sector are moving away from the urban areas यानि कि जो formal sector वाली jobs है वो urban areas से rural areas में जा रही है जो informal sector वाली jobs है वो अभी भी rural areas से urban areas की तरफ जा रही है यानि कि समय का चक्र उल्टा हो गया है formal rural की तरफ आ रही है और informal urban की तरफ आ रही है यह world bank की report है उसके लावा annual survey किया जाता है industries का जो 2020 में भी उन्होंने यही कहा कि 42% of the factories right now in India are in the rural areas 62% of fixed capital is in the rural areas तो धीरे धीरे गाउं की तरफ rural areas की तरफ industry जो है वो बढ़ रही है नई नई जो investment हो रही है वो भी rural areas की तरफ ही आ रही है ठीक है यह तो थोड़ा आपको पता होना चाहिए in terms of employment it accounted for the 40% employment भी general rate हो रहा है तो 44% तो rural areas में ही जा रही है अब यह बात यह है कि भाई इसके पीछे कारण क्या है urban area से rural area की तरफ जो shifting हो रही है manufacturing sector की वो क्यों हो रही है इसके पीछे कई सरे reasons है पहला reason जो यहाँ पर सबसे बड़ा नजर आता है वो यह है कि factory floor space supply urban areas के अंदर तो भाई space limited है ठीक है आपने बाद factory लगा दी मालों 10 साल के बाद अगर आप उसको expand करना चाहते है तो कहाँ expand करोगे आपके पास जगेगी बहुत कमी है बट rural areas में आपके पास land almost unlimited है आप अपनी factory को बढ़ाना चाहते हो और आपस बढ़ा सकते हो कोई दिक्कत नहीं है दूसरी बात यहाँ पर यह है चितनी की urban areas में है यह कुछ-कुछ बात इन्होंने हाँ पर बोली हुई है displacement of labor by the machines तो कि company क्या कर रही है वो robots machines का ज़्यादा यूज़ कर रही है rather than human beings तो उससे हो रहा क्या है जब आप machines का यूज़ करते हो technology आप advancement करते हो तो उसके लिए आपको जो है एक different तरह का setup चाहिए urban areas के अंदर वो setup आपको नहीं मिल पाता है क्योंकि वहाँ पर अलड़ी बहुत congested चीज़ें हो चुकी है तो capital intensity जो है वो rural areas के अंदर जादा है as compared to urban areas दूसरी बात दूसरी बात यह कहता है production cost तो कि urban areas के अंदर जो है वो operating cost बहुत ज़ादा है land का rent ज़ादा है बिजली के bill भी बहुत महंगे हैं पानी महंगा आता है taxation वगरा काफी ज़ादा होता है तो operating cost ज़ादा होती है cities में urban areas के अंदर काफी कम होती है इसकी वज़े से profitability बढ़ती है companies की और competitiveness बढ़ती है यह ना बतला यह समझ लेजे एक factory urban area में लगा रखी है किसी company मतला अडानी ने अंबानी ने वही रूरल area के अंदर लगा रखी है तो अंबानी को ज़्यादे benefit होगा क्योंकि इसके गाउं के अंदर factory है उसका बिजली का बिल कमाता है rent कमाता है salary कम देनी पड़ती है तो इसे competitiveness बढ़ता है तो अंबानी वाले product अडानी वाले से सस्ते हो जाते है ठीक है तो इन्होंने यहां पर एक reason दिया है दूसरी बात इन्होंने यह कहिए availability availability of less skilled less unionized and less costly labor तो union बाजी गाउं वगरा में जादा नहीं होती है इर्बन बाजी ज़ादा होती है union बाजी क्यों क्योंकि वो काफी पुराना setup है और marxist जो moment रही है इंडिया में उसके वज़े से union काफी strong है urban areas के अंदर, तो कहीं बार वो लोग क्या करते हैं strike पे चले जाते हैं, अड़ताल अगरा कर देते हैं नुकसान हो जाता है, तो ये कुछ-कुछ चीज़े हैं लेकिन कुछ challenge भी है of course, वाई challenge सबसे बड़ा तो challenge यही है कि skill, अरब rural area में mostly जो लोग हैं वो unskilled है, semi-skilled है तो उनको skill provide कराना ज़रूरी है क्योंकि आप जब skill provide नहीं कराओगे तो अपनी product की quality को आप improve नहीं कर सकते और आपका जो competition का जो edge आपका मिला था वो edge धीरे-धीरे खतम हो जाता है क्योंकि urban areas के अंदर आपको high skilled workers मिलते हैं जो better machine का use कर सकते है, quality improve कर सकते है later on competition में ज़्यादा better कर सकते है तो एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि भी skill उनको दिया जाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है तो यह कुछ-कुछ चीज हैं आपका पता होने चाहिए तो that was the whole article about the rural manufacturing आप आसानी से बहुत simple सा question यहाँ पर बना सकते हो आप simple सा question यहाँ से बना सकते हो that rural manufacturing rural manufacturing in recent times has experienced a rising trend in this context discuss the reasons and challenges of rural manufacturing in India फिक है जी, तो 150 words में आप इसको लिख सकते हो 10 marks में simple सा question रहेगा आज के लिए दोस्तों इतना ही था उसके लाव एक और article यहाँ पर है vaccine वाला यह आपको मैंने self study के लिए डाला है हो सकता है cancer की vaccine आने वाले समय में आ जाए तो इसको थोड़ा आप खुद से पढ़ लीजिए बाकी मैंने self study के लिए आपको यहाँ पर एक brownie points के तोर पे types of vaccine वाला आर्टिकल जा है वो दिया हुआ है आप इसको भी आराम से मस तिकदम पढ़ सकते हो ठीक है उसके लावा कुछ additional आर्टिकल हमारे पास है मन करे तो पढ़ लेना मन ना करे तो छोड़ सकते हो